रम रम दोस्तों खेट की लान चलने पर आपका स्वाकता है दोस्तों मैं जिस खेट में खड़ा हूं पहले इसमें दान लगा रखी दी लेकिन दान की कटाई यह जो ओच चुकी है अब इसमें गेम की बिजाई कर दी जीरो ड्रील से बिना खेट की जुताई किये हुए दोस् अच्छा केरी मिलता है दोस्तों और काफी खर्च बच जाता है दोस्तों अब इसमें हम सप्रे करने लग रहे हैं ताकि इसमें किसी प्रकार का गुली रंडा या चोड़ी पत्ति का गास ना हुए अब मार्किट में दोस्तों ऐसे डुआई आई हुई हैं जो फसल लगाने कि तुरुंत बाद अगर उसका सफ्रे कर दें तो किसी प्रकार का गास नहीं उगता है कि दोस्तों ये तो सभी को पता है कि हम किसी प्रकार की फसल लगाएं उसमें तरह तरह के खर्पतवार उगते हैं और उनको खतम करने के लिए तरह तरह की दुआईं को इस्तमाल करना पड़ता है लेकिन वो खास रजल्ट नी मिलता फिर भी फसल को काफी नुक्साना हो जाता है लेकिन खर्पतवर्द है जो वो नश्ट नहीं होते हैं लेकिन जो अब दुआई आ रही है दोस्तों फसल बोने के बाद उसको एक या दो दिन के अंदर खेत में छटगाव करने से है जब किसी प्रगर का खर्पतवर ने उखता है 80-90 प्रसेंट दोस्तों रेजल्ट मिलता है दुआई भी दिखाएंगे दोस्तों आपको पूंसील वाई है जिसका सप्रे करना है कई किसाने जो बोल देते हैं कि जो दुआई आती है इनका जो खेत की जुताई करने के अगर गेम की विज़ाई करोगे तो भी अच्छा काम करेगी दोस्तों पिछली बार हमने यूज की थी अच्छा रडर्ड मिलता है दोस्तों दोस्तों जो यह दुआई है पीड़े रंकी आती है और एक एकड़ में दो लीटर दुआई का च्छिड़काव करना है दोस्तों हम इसमें दस डोल यह का च्छिड़काव करेंगे एक डोली में 200 अमल दुआई डाल देंगे 80-90 प्रसेंट दोस्तों इसका रजल्ट देखने को मिलेगा दोस्तों फसल में किसी प्रकर का अगर खर्पतवार उग जाए तो जो भी हम फसल को दुआई खात देंगे तो फसल को कम और खर्पतवार को ज़यदा लगेगा खर्पतवार उगने के बाद दोस्तों किसां तरह तरह की दुआईयों को इस्तिमाल करता है खर्पतवार नश्ट करने को लेकिन खर्पतवार जो नश्ट नहीं होता फसल को नुक्सान हो जाता है अगर खर्पतवार ऐसे ही खड़ा रहा तो फसल की जो ओसता है वो बहुत ही कम निकलती है इसलिए दोस्तों को नश्ट करना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तो जो दुआई है वो एरपोर्ट के नाम पर आती है यह हम साइब कंपणी के लिए रहे हैं दोस्तो एक लीटर है दोस्तो एरपोर्ट बहुती अच्छा रेजल्ट है दोस्तो उसका के दोस्तो पंडी मैंतिली नें पैंति प्रसंट मेत्री विजिंसे 10.5 प्रसंट ऐस ए तो बहुती अच्छा रेजल्ट देखने को मिलते हैं दोस्तो इसका दॉय दुआई है दोस्तो इसका इस्तमाल करने से बाद में पसल में खर्ढ़तवार को नस्ट करने के लिए दूआ यह वस्तमान नहीं करना पड़ेगा क्योंकि यह किशी प्रगार का खर्पत वारा जोग नहीं नहीं देती है और बहुत ही अच्छा रेजल्ट मिलता है दोस्तों दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरूर क झाल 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 झाल